पिछले वीडियो में आपने देखा था मेरी चार मौली मछलियाँ मर गई थी, उसके थोड़ी देर बाद एक और मौली मछली मर गई। तो मैं इन पांचों मौली मछलियों को अपने इस गमले के अंदर गाड़ने वाला हूँ। पता नहीं मेरी मौली मछलियाँ कैसे मर जा रही हैं, तो आज मैं सबसे पहले अपने पॉन्ड को क्लीन करने वाला हूँ, पूरा साफ़ करूँगा, पूरा हंड्रेड परसेंट पानी चेंज करूँगा और नए पानी डाल के मेडिसिन वगैरह डालूंगा, तब अपनी मछलियों को छोड़ूंगा। फिलहाल के लिए जो मेरी मौली मछलियाँ मर गई थी उनको मैंने गड्ढा किया और गड्ढे के अंदर मछलियों को डाल के मिट्टी से ढक दिया। आप लोग देख ही पा रहे होंगे मेरी मौली मछलियों के पॉन्ड का हाल कैसा हो गया है, पानी पूरा गंदा हो गया है। आप देख पा रहे होंगे पानी पूरा हरा हो गया है और जितनी भी मछलियाँ वो सभी नीचे के साइड ही हैं, ऊपर आपको एक भी मछली नहीं दिखेगी। तो सबसे पहले मैं सफाई शुरू करने से पहले मैं हीटर का कनेक्शन ऑफ करने वाला हूँ। आप देख पा रहे होंगे यहाँ से हीटर का कनेक्शन है, तो इसको मैंने बंद कर दिया और आधे घंटे के बाद मैंने पानी को निकालना शुरू किया। आप देख पा रहे होंगे पानी कितना ज़्यादा गंदा हो गया है, ये पूरा हरा हो गया है। तो इस बाल्टी के अंदर मैंने थोड़ा पानी इसलिए लिया क्योंकि जितने भी इसके अंदर water plants हैं इनको मैं रखने वाला हूँ इसके अंदर। अगर मैं इनको बाहर रखूँ खुले में तो ये ख़राब हो सकते हैं, सूख सकते हैं, तो इसीलिए मैं इस बाल्टी के अंदर थोड़ा पानी मैंने ले लिया और मैं इसी के अंदर इन water plants को रख दी। इसके बाद मैंने मछलियों को निकालने का काम शुरू किया। ये छोटा वाला डब्बा के अंदर मैंने यही पॉन्ड का पानी थोड़ा सा भरा, क्योंकि अगर मैं दूसरे पानी, नए पानी के अंदर मछलियों को रखूँ तो वो थोड़ा स्ट्रेस में आ जाएंगे, तो इसीलिए मैंने यही वाला पानी लिया। और उसके बाद मैं इस नेट की मदद से मछलियों को निकालने वाला हूँ। यहाँ पे दो नेट है तो मैं बड़ा वाला नेट इस्तेमाल करूँगा क्योंकि इससे ज़्यादा मछलियाँ मैं एक बार में निकाल सकता हूँ। तो आप देख पा रहे होंगे पहले बार में ही मुझे बड़ी मौली मछलियाँ हाथ लग गई। यहाँ पे दो आपको मदर जो मौली मछलियाँ हैं, बड़ी मौली मछलियाँ वो आपको दिख रही होंगी, एक वाइट है और एक थोड़ा ब्लैकिश में है। तो इन दोनों को डालते हैं इस डब्बे के अंदर। और इसके बाद मैंने इसी तरीके से कई बार इस नेट से अपनी सभी मौली मछलियों को निकाला। इस बार आप देख पा रहे होंगे बच्चे भी निकले। इसी तरीके से मैंने अपनी सभी मौली मछलियों को निकाला और उनको इस डब्बे के अंदर रख दिया। इनको मैं इस डब्बे के अंदर बस थोड़ी देर के लिए रख रहा हूँ, जैसे ही पॉन्ड साफ़ हो जाएगा फिर उसके बाद तुरंत ही मैं इनको शिफ्ट कर दूँगा इनके पुराने घर के अंदर। इसके बाद मैंने जितना भी गंदा पानी था उसको बाल्टी से निकाल कर अपने पौधों में डाल दिया। और इस बीच मैं एक बात का और ध्यान दे रहा था कि कहीं मौली का बच्चा या कोई मौली मछली गमले में ना चला जाए, तो मैं नेट से पानी को छानते हुए ही अपने पौधों के अंदर डाल रहा था। लेकिन ऐसा करने पे भी मुझे एक भी मौली मछली मिली नहीं, क्योंकि मैंने सारी मौली मछलियाँ निकाल लिया था। आप देख पा रहे होंगे नेट में भी कुछ निकला नहीं है, बस कचरा ही निकला है, क्योंकि सारी मौली मछलियाँ मैंने पहले ही निकाल दिया था। और अब बारी आता है इस पॉन्ड को साफ़ करने का। जैसे ही मैंने टब का बचा हुआ पानी बाहर निकाला तो मुझे अंत में अपना प्लेकोफिश दिखा। प्लेकोफिश नीचे के साइड ही चिपका रहता है, तो ये मुझे पता नहीं चला, तो इसको भी डाल देते हैं इसी डब्बे के अंदर। इसके बाद अब ले चलते हैं इस टब को साफ़ करने के लिए। मैंने टब को अच्छी तरह से साफ़ कर दिया है। आपको साइडों में थोड़ा काई और थोड़ा कालापन दिख रहा होगा, ये बहुत समय से ऐसे ही है, तो अभी ये छूट नहीं पा रहा है पूरा। तो जितना हो सकता था मैंने उतना साफ़ किया और उसके बाद मैं अब इसमें साफ़ पानी भर रहा हूँ। आप देख पा रहे होंगे पानी में अब कोई भी एल्गी या कोई भी दूसरी चीज़ पानी का रंग ख़राब नहीं कर रहा है, पानी बिल्कुल साफ़ है। और पाइप के आगे मैंने नेट भी लगाया ताकि पाइप के थ्रू जो पाइप के अंदर एल्गी काई वगैरह है वो टब में दोबारा ना आए। पानी भरने के बाद मैंने मेडिसिन डाला। मेडिसिन बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेरी मछलियाँ काफ़ी ज़्यादा मर रही हैं अभी फ़िलहाल, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होंगी, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा मेडिसिन डाला। ये मैंने ऑल इन वन मेडिसिन ख़रीदा था कुछ दिन पहले ही, तो इसी को मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसके बाद मैंने वाटर क्लीनर भी डाला, जो पानी के अंदर का गंदगी है उसको भी साफ़ करता है ये, और ये पानी के रंग को भी चेंज करता है, थोड़ा अच्छा साफ़ दिखता है पानी इस ब्लू कलर के लिक्विड से। इसके बाद मैंने थोड़ा सा वाटर प्लांट इसमें डाला, सारा मैंने नहीं डाला है, मतलब कि 20% मैंने वाटर प्लांट को फेंक दिया और उसके बाद 80% ही मैं इसमें दोबारा डाल रहा हूँ, क्योंकि ये वाटर प्लांट पूरा फैल गया था, पूरे पॉन्ड को इसने कवर कर दिया था, तो अगर मैं पूरा फिर से डालूँ तो फिर दोबारा मछलियों को प्रॉब्लम हो सकता था, तो इसलिए मैंने 80% ही जो वाटर प्लांट है उसी को मैं दोबारा डाल रहा हूँ। और इसको फैलाने के बाद आप देख पा रहे होंगे इसको भी फैलाते ही पूरा पॉन्ड भर जा रहा है। और इस हॉर्नवॉर्ट की पत्तियाँ भी बहुत नाजुक होती हैं, आप बोल सकते हैं, वो बहुत जल्दी टूट जाती हैं, तो टूटने के बाद वो साइडों में इस तरह चिपक जाती हैं, आप देख पा रहे होंगे रेसे जैसा आपको दिख रहा होगा। तो इसको भी मैंने छोटे वाले नेट से साफ़ किया। आपको याद होगा मैंने कुछ दिनों पहले थर्माकोल से इस चीज़ को बनाया था, आप इसको मछलियों का खिड़की भी बोल सकते हैं। तो इस बार मैं दोबारा इसको जब लगा रहा हूँ तो मैंने इसके नीचे पत्थर बांध दिया, क्योंकि ये फ्लोट कर रहा था, इधर उधर भाग जा रहा था, बीच में नहीं रह पा रहा था, तो इसलिए मैंने पत्थर बांध दिया। फिर भी ये अच्छी तरह से पानी में एडजस्ट नहीं हो रहा था, मैं चाहता था थोड़ा सा ये डूब जाए, पर वो नहीं हो पा रहा था, तो मैंने एक बड़ा सा पत्थर लिया और उसको इसके नीचे बांध दिया। इसके बाद ये एक जगह पे एडजस्ट हो गया और पानी के अंदर आधा से आधा के करीब ये डूब भी गया। और अब ये दिखने में पहले से ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो अब बारी आता है एट the end last में मछलियों को छोड़ने का। आप देख पा रहे होंगे सभी मछलियों को मैंने इस नेट के अंदर डाल लिया है। पानी को जितना भी पुराना पानी था मैंने उसको निकाल दिया है, मैं इनको साफ़ पानी के अंदर ही डालने वाला हूँ। और एक एक करके आप देख पा रहे होंगे सभी मछलियाँ नीचे जा रही हैं पानी में। और मैंने फाइनली सभी को रिलीज़ कर दिया, उनके घर के अंदर उनको छोड़ दिया। इसके बाद मैंने थोड़ा सा मेडिसिन और डाला क्योंकि मैं बहुत डर गया था कहीं मेरी मछलियाँ दोबारा मर ना जाए, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा मेडिसिन और डाला। और लास्ट में मैंने प्लेको fish को उसके घर में दोबारा छोड़ दिया। पता नहीं क्यों मैं बार बार प्लेको को भूल जा रहा हूँ, क्योंकि ये बॉटम में नीचे बैठा रहता है, तो इसीलिए <laughs> ये बार बार मैं इसके बारे में भूल जाता हूँ, तो इसको भी मैंने छोड़ दिया। और अभी आप देख पा रहे होंगे सभी मौली मछलियाँ नीचे के साइड जाकर बैठी हैं, क्योंकि इनको वाटर नए पानी में एडजस्ट होने में थोड़ा समय लगेगा। तो इनको एडजस्ट होने के लिए मैंने हीटर भी लगा दिया ताकि ये पानी में अच्छी तरह से एडजस्ट हो जाए और इनके हिसाब से जो पानी का टेम्परेचर है वो भी हो जाए। और water plants को जब मैं निकाल रहा था तो मेरी दो और मौली मछलियाँ उसमें मर के फंसी हुई थी, तो उनको भी मैंने दूसरे गमले के अंदर गाड़ दिया। मेरी और कोई मछली मर नहीं रही है, पता नहीं मेरी मौली मछलियाँ ही क्यों इतनी मर रही हैं। अगर आप लोग कोई सुझाव दे सकते हैं तो नीचे कमेंट में ज़रूर दीजिएगा और ज़रूर बताइएगा कि और मैं क्या प्रिकॉशन कर सकता हूँ।